Welcome to SelectionIQ. इस वीडियो में हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्स जो कि 2020 और 21 में आए हुए हैं और एग्जाम्स में पूछे हुए इंडेक्स हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इंडेक्स होने वाले हैं सभी एग्जाम्स के लिए। सो फर्स्ट इंडेक्स है एयर क्वालिटी इंडेक्स, जिसमें कि पाकिस्तान की सांस्कृतिक राजधानी लाहौर ने टॉप किया है पूरी दुनिया में। मीन्स पूरी दुनिया में लाहौर का हवा सबसे ज़्यादा खराब रहा। एयर क्वालिटी इंडेक्स में लाहौर ने टॉप किया और भारत में न्यू दिल्ली ने टॉप किया। मीन्स न्यू दिल्ली की हवा सबसे ज़्यादा खराब रही पूरे भारत में। सो एयर क्वालिटी इंडेक्स में लाहौर ने टॉप किया पूरी दुनिया के अंदर और भारत में न्यू दिल्ली ने टॉप किया। सो सेकेंड नंबर पे है ग्लोबल टेररिज्म इंडेक्स 2020, मीन्स वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग एट्थ नंबर पे रही और इसे टॉप किया था अफगानिस्तान, और अफगानिस्तान के साथ साथ इराक और नाइजीरिया ने भी टॉप किया। मीन्स पूरी दुनिया में आतंकवाद से प्रभावित देशों में अफगानिस्तान, नाइजीरिया और इराक तीनों का टॉप पे रहे और इंडिया का नंबर एट्थ नंबर पे रहा। मीन्स इंडिया में आतंकवाद से आठवें नंबर का नुकसान होता है। सो, इसे पब्लिश्ड किया था institute for economics and peace ने, जिसका कि हेडक्वार्टर है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। सो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सी संस्था ने कौन सा इंडेक्स लॉन्च किया था। So institute for economics and peace ने वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2020 लॉन्च किया था और इसमें इंडिया का रैंक एट्थ नंबर पे रहा और इसका हेडक्वार्टर सिडनी ऑस्ट्रेलिया में है और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और यहाँ पे मुद्रा चलती है डॉलर। सो थर्ड नंबर पे है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 2021, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग रही टेंथ और इसमें वन, टू और थ्री पोजीशन पे कोई कोई भी देश नहीं रहा है। इसमें वन, टू, थ्री और पोजीशन किसी भी देश को नहीं दिया गया क्योंकि किसी भी देश ने जलवायु परिवर्तन को लेकर उतना बेहतर काम नहीं किया है 2020 के अंदर। सो स्वीडन को मिला है फोर्थ पोजीशन और वैसे ही यूनाइटेड किंगडम को मिला है फिफ्थ पोजीशन और चिली को नाइन्थ पोजीशन मिला और इंडिया को टेंथ पोजीशन मिला है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में और इस रैंकिंग में इंडिया की पोजीशन नाइन्थ थी 2020 के अंदर। सो इसे लॉन्च किया था जर्मन वॉच ने। सो फोर्थ नंबर पे है ह्यूमन फ्रीडम इंडेक्स 2020, मीन्स मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग रही 111 एक सौ बासठ देशों के अंदर और इसे पब्लिश किया था अमेरिका की थिंक टैंक कैटो इंस्टीट्यूट और कनाडा का इंस्टीट्यूट फ्रेजर इंस्टीट्यूट ने, दोनों ने मिलकर इसे लॉन्च किया था। सो मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत की रैंकिंग 111 रही एक सौ बासठ देशों के अंदर और इसे टॉप किया था न्यूजीलैंड ने और न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन और यहाँ पे मुद्रा डॉलर चलती है। सो फिफ्थ नंबर पे है human development index 2020। So human development index मानव विकास सूचकांक 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग रही 131 एक सौ नवासी देशों के अंदर So like share and subscribe. अगर वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो इसे रिलीज किया था यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम ने मानव विकास सूचकांक को लॉन्च किया था। यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क अमेरिका में और इसे टॉप किया था नॉर्वे ने और नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। सो सिक्स नंबर पे है world wide cost for of living report of the world's most expensive city twenty में पूरी दुनिया में कौन सा शहर रहने के मामले में सबसे ज़्यादा कॉस्टली रहा, इसकी रैंकिंग निकाली गई थी, जिसमें कि भारत का मुंबई शहर एक सौ ग्यारहवें स्थान पर रहा और न्यू दिल्ली को एक सौ इक्कीसवां स्थान मिला। सबसे महंगा शहर रहा हांगकांग, जो कि चीन का शहर है, और साथ में शीर्ष स्थान पे पेरिस भी रहा और ज्यूरिख भी रहा। सो पेरिस फ्रांस की राजधानी है और ज्यूरिख स्विट्जरलैंड का एक शहर है। So world wide cost of living में इंडिया का मुंबई शहर एक सौ ग्यारहवें स्थान पर रहा पूरी दुनिया में और न्यू दिल्ली एक सौ इक्कीसवें स्थान पर रहा और हांगकांग, पेरिस और ज्यूरिख तीनों शीर्ष स्थान पर रहे। और इसे रिलीज किया गया था इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा, जिसका हेडक्वार्टर लंदन इंग्लैंड में है। सो सेवेंथ नंबर पे है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग नाइन्टी फोर्थ रही। सो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग वैश्विक नवाचार सूचकांक 2020 में भारत की रैंकिंग फोर्टी एट्थ रही और इसे पब्लिश किया था वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन ने। और वीपो का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। सो पूरी दुनिया में कौन सा देश टेक्नोलॉजी के ऊपर कितना काम कर रहा है, नए नए इनोवेशन के ऊपर कितना काम कर रहा है, उसको लेकर रैंकिंग निकाली गई थी, जिसमें कि भारत का रैंकिंग फोर्टी एट्थ रहा और साथ में वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2020 में भारत की रैंकिंग नाइन्टी फोर्थ रही। मीन्स पूरी दुनिया में भूख के मामले में सबसे खराब देश कौन सा रहा और सो उसमें भारत की रैंकिंग नाइन्टी फोर्थ नंबर पे रही। मीन्स भारत के अंदर भुखमरी है और भारत चौरानवे स्थान पे रहा पूरी दुनिया में। सो नाइन्थ नंबर पे है वर्ल्ड रिस्क इंडेक्स 2020, विश्व जोखिम सूचकांक 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग रही नवासीवीं। सो एटी नाइन्थ नंबर पे रहा भारत विश्व जोखिम सूचकांक 2020 में। सो टेंथ नंबर पे है वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2020, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2020, जिसमें कि भारत की रैंकिंग 142 रही। मीन्स पूरी दुनिया में कौन से देश में मीडिया को कितनी स्वतंत्रता है उसको लेकर रैंकिंग निकाली गई, जिसमें कि भारत की रैंक 142 रही और इसे टॉप किया था नॉर्वे ने। मीन्स नॉर्वे के अंदर मीडिया को पूरी स्वतंत्रता है, सो नॉर्वे ने टॉप किया इसे और नॉर्वे की राजधानी है ओस्लो। सो इलेवेंथ नंबर पे सोशल मोबिलिटी इंडेक्स 2020, सो सामाजिक गतिशीलता सूचकांक 2020, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग 76 रही, मीन्स छिहत्तर रही और टॉप किया था इसे डेनमार्क ने और डेनमार्क की राजधानी है कोपनहेगन और इसे रिलीज किया था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, मीन्स विश्व आर्थिक मंच ने। और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर।
So like share and subscribe. So twelfth number पे है global gender gap report 2020। So global gender gap report 2020 में इंडिया की रैंकिंग रही 112 और इसे टॉप किया था आइसलैंड ने और आइसलैंड की राजधानी है रेकजाविक और इसे रिलीज किया था वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, विश्व आर्थिक मंच ने। So global gender gap report में इंडिया की रैंकिंग 112 रही 2020 के अंदर। सो थर्टींथ नंबर पे है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020, विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2020, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग 144 रही और इसे टॉप किया था फिनलैंड ने और फिनलैंड की राजधानी है हेलसिंकी और यहाँ पे मुद्रा यूरो चलती है और इसे रिलीज किया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क ने, सतत विकास समाधान नेटवर्क ने। मीन्स पूरी दुनिया के अंदर कौन सा देश सबसे ज़्यादा खुशहाल है इसके लेकर रैंकिंग निकाली गई, जिसमें कि भारत की रैंकिंग 144 रही और टॉप किया फिनलैंड ने। मीन्स फिनलैंड के लोग सबसे ज़्यादा खुशहाल हैं पूरी दुनिया के अंदर। फोर्टीन्थ नंबर पे है वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2020, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2020, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग रही 43। मीन्स पूरी दुनिया में किस देश में कुछ करने को लेकर प्रतिस्पर्धा कितना ज़्यादा है। सो इसमें इंडिया में 43 पोजीशन पे रहा पूरी दुनिया के अंदर और टॉप किया था सिंगापुर ने। मीन्स सिंगापुर के अंदर ज़्यादा प्रतिस्पर्धा नहीं है। फिफ्टींथ नंबर पे है ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स 2020, जिसमें कि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020, जिसमें कि इंडिया की रैंकिंग रही फिफ्थ। मीन्स पूरी दुनिया में जलवायु से होने वाले खतरों के ऊपर रैंकिंग निकाली गई, जिसमें कि भारत फिफ्थ नंबर पे रहा। मीन्स भारत में जलवायु से होने वाले नुकसान फिफ्थ नंबर पे रहा पूरी दुनिया के अंदर और इसमें टॉप किया था जापान, फिलीपींस और जर्मनी ने। मीन्स जापान, फिलीपींस और जर्मनी के अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान हुए जलवायु के कारण, मीन्स भूकंप या फिर चक्रवात, सुनामी की वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान जापान, फिलीपींस और जर्मनी में हुआ और उसके बाद मेडागास्कर, भारत और श्रीलंका में हुआ। सो इंडिया की रैंकिंग रही फिफ्थ। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडेक्सेस थे जो कि एग्जाम में पूछे हुए हैं 2020 के अंदर और 2021 में भी पूछे जाएंगे। सो वीडियो अगर अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Please support Selection IQ for quality education. Like, share and subscribe. Thank you, thank you for watching the video.